हाय वीवर्स, zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चिकन अंगारा की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। चिकन अंगारा बनाने के लिए हमने लिया है एक किलो चिकन, तीन टेबलस्पून मलाई। आप मलाई की जगह फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तीन टेबलस्पून दही, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, डेढ़ टीस्पून नमक, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, दो टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, रेड फूड कलर। और खड़े मसालों में हमने ली है एक दालचीनी, दस से बारह काली मिर्च, एक फूल, तीन छोटी इलायची, पाँच लौंग। इसी के साथ हमने यहाँ पर लिया है चार मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट और चार मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट। चिकन को मैरिनेट करने के लिए हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को चिकन में ऐड करेंगे। दही, नमक, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, अदरक और लहसुन का पेस्ट। अगर आप चाहो तो इस स्टेज पर एक टीस्पून चिकन अंगारा का मसाला भी ऐड कर सकते हो। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे half teaspoon red food colour. सारे इंग्रेडिएंट्स को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने चिकन के साथ सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ढक कर एक घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे। अब एक पैन में हम ऐड करेंगे आधा कप तेल। तेल गरम होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सारे खड़े मसाले। पाँच सेकंड के बाद हम इसमें ऐड करेंगे प्याज का पेस्ट और हाई फ्लेम पर प्याज को तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमने प्याज को हाई फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा मैरिनेट किया हुआ चिकन। मिक्स कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे बीस मिनट तक ढक कर पकाएंगे।
चिकन को मसालों के साथ मीडियम फ्लेम पर पकते हुए बीस मिनट हो चुकी है। हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। इससे पहले भी हमने इसे दो से तीन बार चेक किया था। अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर का पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर कुछ देर तक और पकाएंगे। टमाटर डालने के बाद हमने इसे बीस मिनट तक और पकाया था। इसे एक बार चेक कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे मलाई। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप मलाई की जगह फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मलाई को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ग्रेवी करने के लिए ऐड करेंगे एक कप पानी और मीडियम फ्लेम पर इसे दस मिनट तक और पकने देंगे। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें स्मोकी फ्लेवर लाने के लिए गरम कोयले पर ऐड करेंगे एक टेबलस्पून तेल। इसे ढक देंगे और दो से तीन मिनट के बाद इसे सर्व कर लेंगे। तो लीजिए, खाने के लिए तैयार है घर पर बना हुआ रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन अंगारा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।